हेलो एवरीवन, मैं विशाल आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल premiumstock में। आज हम बात करने वाले हैं Jppower के बारे में बात करने वाले हैं। Jppower के बारे में बात करने की सबसे बड़ी वजह यह बनी कि Jppower में फिर से एक बार कंटिन्यू उछाल देखने को मिल रही है। आज सुबह से ही मार्केट में जो है चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला है। यह अपर सर्किट कल भी देखने को मिला था, चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला था। पूरा मिला के देखा जाए कि मार्केट एक बार फिर ऊपर की ओर आगे बढ़ने के लिए तत्पर है। हम चलिए बात करते हैं इस कंपनी के बारे में। बात करने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ आपको ऑप्शन ट्रेडिंग की पूरी जानकारी दी जाएगी। चलिए हम बात करते हैं jppower के बारे में। jppower के इस शेयर के बारे में कि अब उछाल इस क्यों क्यों आ रही है और किस कारण से आ रही है। हम आपको एक चीज़ और बता देना चाहते हैं कि jppower को हम जो है एक पैनिक स्टॉक के तौर पर ट्रीट करेंगे कि jppower में हम उतना ही पैसा लगाने की कोशिश करेंगे जितने का हम रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि ये इस कंपनी का प्राइस जो है बहुत कम है, सात रुपये पच्चीस पैसे पर है, इसीलिए पैनिक स्टॉक के रूप में कार्य करता है। लेकिन पैनिक स्टॉक होने के साथ साथ इस कंपनी के शेयर में हमें अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलता है, बीच बीच में हमें प्रॉफिट भी अच्छा देख प्राप्त होता है। इसलिए कि अभी हाल ही फिलहाल में कंपनी का जो है शेयर जो है ग्यारह रुपये से लेकर बारह रुपये के टारगेट को टच कर चुका है। उसके बाद कंपनी में थोड़ी गिरावट देखने को मिली है, लेकिन अब जाके कंपनी का शेयर फिर से ऊपर की ओर बढ़ने लगा है। हम थोड़ा एक नज़र कंपनी के शेयर के बारे में डालते हैं। कंपनी के पिछले ईयर की बात करते हैं तो देखिए कंपनी ने एक साल में जो है अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली। कंपनी ने मात्र एक सालों में जो तिरानवे परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। पूरा मिला के माना जाए कि अगर आप इस कंपनी में पैसा लगाते हैं तो आपका पैसा जो है बहुत कम समय में डबल हो सकता है, लेकिन इसमें रिस्क है। रिस्क अगर हम कंपनी के देखिए पाँच दिनों की बात करें, देखिए कंपनी में पाँच दिनों में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। कंपनी ने मात्र पाँच दिन में जो सोलह परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल गया है और कंपनी ने छः महीने में भी अच्छी खासी तेज़ी प्राप्त की है, छियासठ परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। पूरा मिला के देखना है कि कंपनी जो है समय के साथ जो है प्रॉफिट अपने शेयर होल्डरों को दे रही है, लेकिन इसमें रिस्क के साथ हमें इसमें काम करना है, पैसा लगाना है। हम थोड़ा एक नज़र कंपनी के चार्ट के बारे में डालते हैं कि कंपनी किस प्रकार से ग्रोथ कर रही है। देखिए jppower का जो है चार्ट खुल के आ चुका है और jppower के चार्ट में आपको देखिए कंपनी की गिरावट कहाँ से आपको देखने को मिल रही है। हम आपको बता देते हैं, देखिए ये कंपनी का टारगेट पॉइंट है। कंपनी ने सबसे हाईएस्ट पॉइंट जो है ग्यारह रुपये के टारगेट को टच कर लिया था। यहाँ पे कंपनी जो है ग्यारह रुपये के टारगेट टच करने के बाद उसके बाद इसमें गिरावट देखने को मिली है। देखिए यहाँ पे कंपनी ने ग्यारह रुपये के टारगेट को टच कर लिया था। उसके बाद कंपनी उसके बाद मार्केट में पूरे मार्केट में गिरावट देखने को मिली कि इसलिए कि अभी रूस और यूक्रेन के बीच जो क्राइसिस चल रहा है, युद्ध चल रहा है, उसके कारण पूरे मार्केट में हमें गिरावट देखने को मिली। उसके साथ साथ jppower में भी गिरावट देखने को मिली। देखिए कि देखिए ये कंपनी जो है ग्यारह रुपये के बाद से ही गिरना शुरू कर दिया है। उसके बाद कंपनी ने फिर जाके अपने जो है सपोर्ट लेवल को सपोर्ट लेवल को टच कर लिया। सपोर्ट लेवल जो उसका कंपनी का था छः रुपये का, वहाँ पे जो है इसने टच कर लिया। ये सपोर्ट लेवल था कंपनी का छः रुपये। छः रुपये टच करने के बाद इस बार करने के बाद कंपनी के शेयर में फिर ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब यहाँ से कंपनी का शेयर देखिए फिर से ऊपर जाने की ओर कोशिश कर रहा है। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी के शेयर जो है छः रुपये के बाद यहाँ पे छः रुपये के बाद जो कंपनी में चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला, बीच बीच में चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला। कंटिन्यू तीन दिन की अगर बात करें तो कंपनी में जो है पंद्रह परसेंट की उछाल देखने को मिल रही है। चार परसेंट पाँच परसेंट के सर्किट के साथ तीन दिन में कंपनी ने पंद्रह परसेंट का उछाल देखने को मिल गया। इस कंपनी के हम टारगेट के अगर बारे में बात करें तो हमें जो पहला टारगेट इसमें जो है नौ आठ रुपये आठ रुपये से लेकर नौ रुपये तक इसका टारगेट हम लेकर चल सकते हैं। कंपनी ने यहाँ पे देखिए टारगेट को हम टच कर सकते हैं। आठ रुपये से नौ रुपये के टारगेट के साथ इसमें खरीदारी हम कर सकते हैं इसके साथ। उसके बाद हमें किस लिए कि कंपनी पेनिक स्टॉक है, इस बात को आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि हमें उतना ही पैसा लगाना है, जाना ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है कि कंपनी में अगर कुछ अफवाहें आ गई तो कंपनी में अच्छी खासी गिरावट भी देखने को मिल सकती है कंपनी। उसके साथ साथ हम आपको देखिए इसमें जो आपको लॉन्ग टर्म अगर कुछ एक साल के लिए आप इसमें टारगेट करते हैं, अगर एक साल के टारगेट करते हैं तो आप इसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो बीस रुपये के साथ इसमें हम खरीदारी कर सकते हैं। एक साल का टारगेट बता रहे हैं आपको। उसके पहले अगर आपको खरीदारी करनी है तो सबसे पहले आपको को ग्यारह रुपये के लिए खरीदारी करना होगा। ग्यारह रुपये तो कम से कम माना जाए कि कंपनी जो है एक महीने में इस टारगेट को टच कर लेगा। अगर चार परसेंट अपर सर्किट की बात करें तो बीच बीच में चार परसेंट अपर सर्किट लगता है। देखिए इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा कंपनी का शेयर। चार परसेंट अपर सर्किट की बात करें तो एक महीने में कंपनी जो है ग्यारह रुपये के टारगेट को टच कर लेगी। अगर आप इसमें सात हज़ार रुपये लगाएंगे तो आपको एक महीने में जो ग्यारह परसेंट ग्यारह हज़ार रुपये का रिटर्न देखने को मिलेगा। लेकिन पेनिक स्टॉक होने के साथ साथ आप इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा कि हमें कम से कम पैसा लगाना है, कम से कम रिस्क लेना है। वीडियो में अगर जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।